हेलो स्वायत है आपका फ्रेई जीके के शानल पे मेरा नाम है किरन भावर आज के इस वीडियो में हम स्पोर्ट्स करेंट अफेर्स से रिलेटेड 60 टॉप करेंट अफेर्स कवर करने वाले हैं काफी ज्यादा महत्पुन है आपके आने वाले एक्जाम के लिए वीडियो को प जरू जाएगा यहां से प्रशन एक्जाम में आते हैं तो चली शुरू करते हैं सबसे पहले कोशन से फर्स्ट कोशन साइकलिस्ट रोनाल्डो सिहं एशेय ट्रेक चेंपिंशिप में कौनसा पदक जीतने वाले पहले भारतिय बने हैं कौनसा पदक जीता है इनोने सिलवर म इसको उत्तर क्या हो जाएगा ओप्शन एवाला से ही होगा हर्दिक पांडिया टी ट्वन्टी क्रिकेट में विकेट लेने वाले पहले भारतिय बने हैं नेक्स्ट कोशन है हमारा फीफा रैंकिंग में भारत की पुरुष फुटबॉल टीम कौनसे स्थान पर है जबकि महल टीम 56 इस्थान पर पहुँच गई है और टॉप पर कौनसा है ब्राजिल है भारत की पुरुष फुटबॉल टीम कौनसे स्थान पर है फीफा रैंकिंग में बताईए उत्तर क्या होगा इसमें से इससा करेक्ट अंसर ऑप्शन डी वाला 104 104 स्थान पर है फीफा रैंकिंग म भारत की पुरुष फुटबॉल टीम 104 स्थान पर है जबकि जो महला टीम है यह 56 स्थान पर पहुँच गई है और टॉप पर कौनसा है ब्राजिल है नेक्स कोशन है हमारा भारत के किस तेज गेंदबाजी और राउंडर ने अंतराश्य क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन इसका सही उत्तर होजाए यह आप्शन एव आला रूमेली धर भारत के तेज गेंदबाजी और राउंडर रूमेली धर ने अंतराश्य क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्यास लिया है नेक्स्त कोशन किस देश के महला कुस्ते टीम ने अंडर 17 एश्य चेंपिशिप जी इसका करेक्ट अंसर क्या होगा बताइए इसका करेक्ट अंसर है भारत देश, भारत देश के महला कुछती टीम ने अंडर 17 एशिया चैंपेंशिप जीता है इसका करेक्ट अंसर होगा ओप्शन डीवाला सन 2026 में फीफा के घोशन अनुसार सन 2026 विश्व कप के मैच जो है यह अमेरिका, मेक्सिको और कनाडा के शहरों में आईजित किये जाएंगे नेक्स कोशन, किस माह के लिए एंजलो मैथ्यूज पुरुष तथा तुवा हसन महला को ICC प्लेयर ओफ दर मन्थ का विजेता चुना गया है किस माह के लिए चुना गया है, इसका उत्तर क्या होगा माई 2022 मन्थ के लिए एंजलो मैथ्यूज पुरुष तथा तुवा हसन महला को ICC प्लेयर ओफ दर मन्थ का विजेता चुना गया है केलो इंडिया यूद गेम्स 2021 में कौनसा राच्य 56 के साथ पहले स्थान पर रहा जबकी महराष्ट दूसरे तथा करनाठक तीसरे स्थान पर रहा है यहां से सवाल एक्जाम में आते हैं बताई इसका correct answer क्या होगा संद 2021 की बात कर रहे हैं तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा हरियाना खेलो इंडिया Youth Games 2021 में हरियाना राज्य पचास स्वन्न के साथ पहले स्थान पर रहा है जबकि जो महरास्ट है यह दूसरे और कर्माटक तीसरे स्थान पर रहा है कौन भारत के 74 ग्रैंड मास्टर बन गए है ग्रैंड मास्टर किसे कहते है जो चैस में अच्छा खेलते है बताई इसका उत्तर क्या होगा कौन बने है 74 ग्रैंड मास्टर से related सवाल एक्जाम में आते हैं इसका correct answer हो जाएगा तेलंगाना के है राहुल स्री वास्तव भारत के 74 पूर ग्रैंड मास्टर बन गए हैं नेक्स कुशन किस महला क्रिकेटर ने अंतराश्ट्री क्रिकेट से सन्यास लिया है वेरी वेरी इंपोर्टन कुशन इसको उत्तर क्या होगा बताइए गैस कीजिए इसका सही उत्तर हो जाएगा बी वाला मिताली राज मिताली राज महला क्रिकेटर है मिताली राज इन्होंने अंतराश्ट्री क्रिकेट से सन्यास लिया है नेक्स देखेगा अब हम यहाँ पर वन लाइनर में इंपोर्टन पॉइंट्स कवर करेंगे काफी ज़ाद महत्पुन है आपके आने वाले एक्जाम के लिए ग्रैंड मास्टर डी गुकेस ने सनवे फार्मेंटेरा ओपन सतरंच टूर्नामेंट जीता है नेक्स्ट भारत ने पॉलेंड को सिक्स फोर से हरा कर फाइफ एस खिताब जीता है भारत ने किस देश को हरा कर गया जीता है पॉलेंड को सिक्स फोर से हराया है और फाइफ होकी फाइफ एस खिताब जीता है नेक्स्ट है आई एस एस एफ जूनियर विश्व कप टुथाजन टून्टी टू में भारत ने तेरा स्वन्न सहित थाटी थरी पदक जीते हैं कितने स्वन्न जीते हैं इसने आई एस एस जूनियर विश्व कप टुथाजन टून्टी टू में भारत देश ने तेरा स्वन्न सहित थर्टी थरी पदक जीते हैं नेक्स्ट शिकर धवन आई पिल इतिहास में 704 के लगाने वाले पहले खिलाडी बने हैं वह कौन सा खिलाडी है जो आई पिल इतिहास में 704 के लगाने वाले पहले खिलाडी बने हैं वह है शिकर धवन नेक्स पॉइंट है फॉबर्स की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीटों की सूची में अर्जेंटिना की फुटबॉलर लियोनल मैसी ने सीर्स इस्थान हासिल किया है वह कौन सा फुटबॉलर है जो टॉप पर है फॉबर्स की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली एथलीटों की सुची में वह है अर्जेंटिना की फुटबॉलर इनका नाम है लियोनल मैसी टॉप स्थान पर है नेक्स देखिएगा हाली में हर्शिदा शरद गरूड आई डबलु एफ जूनियर विश्व चैंपेंशिप में स्वन्न पदक जीतने वाली पहली भारती महला बनी है वह कौन सी महला है जो आई डबलु एफ जूनियर विश्व चैंपेंशिप में स्वन्न पदक जीतने वाल पहली भारती महला है इनका नाम है हर्षिदा शरत गरूड नेक्स्ट उनीस्वा एशियन गेम्स 2022 को वश 2023 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है नेक्स्ट है हाल ही में 24 मुक बधीर ओलंपिक में धनुश शरीकांत ने स्वन्न पदक जीता है किसने जीता है 24 वे मुक बधीर ओलंपिक में स्वन्न पदक धनुश शरीकांत ने जीता है नेक्स देखेगा आर प्रग्यानंद भारती ग्रैंड मास्टर है इन्होंने दूसरी बार विश्व चैंपेंशिप मैगनस कारलसन को हराया है इतने पतकों के साथ यह दूसरा खेलो इंडिया युनिवर्सिटी गेम्स 2022 जीता है किसने जैन युनिवर्सिटी ने क्याद रखेगा जैन युनिवर्सिटी ने बहुत साथ इंपोर्टेंट है नेक्स पॉइंट है डी गुकेस ने 48 ला रोडा इंटरनाशनल ओपन सतरंच टॉर्नामेंट जीता है किसने जीता है 48 ला रोडा इंटरनाशनल ओपन सतरंच किसने जीता है डी गुकेस ने जीता है याद रखेगा नेक्स्ट है निवजिलेंड के हामिश बैनेट ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सन्यास ले लिया है नेक्स्ट देखेगा 16 वर्षिय प्रग्यानंद ने प्रतिस्ठित रैक जाविक उपन सतरंच टॉर्नामेंट जीता है किसने जीता है 16 साल के है यह प्रग्यानंद इन्होंने रैक जाविक उपन सतरंच टॉर्नामेंट जीता है नेक्स्ट है विक्टोरिया में किया जाएगा नेक्स्ट पॉइंट है नीदरलैंड ने जर्मनी को हरा कर F.I.H. जूनियर महला होकी विश्वकब जीता है नेक्स्ट है आईपे लितिहास में रिटायर आउट होने वाले पहले खिलाडी कौन बने है रवी चंदरन अशूइन बने है Very important याद रखेगा रिटायर आउट होता है क्या है रिटायर आउट में खुद से पविलिन लोड जाते है मतलब इन्हें आउट नहीं किया जाते है ना ही किसी Ampire की द्वारा ना ही किसी Baller की द्वारा खुद इसे आउट होकर चले जाते हैं उसे कहते हैं रिटायर आउट तो आई पिल इतिहास में रिटायर आउट होने वाले पहले खिलाड़ी कौन है रवी चंदरन अश्विन है नेक्स्ट है आस्ट्रेलिया ने इंगलेंड को हराकर साथवा महला क्रिकेट विश्वकप जीत नेक्स्ट पॉइंट ने बीबीसी इंडियन स्पोर्ट्स वुमेन ऑफ दे इयर 2021 का खिताब जीता है नेक्स्ट आस्ट्रेलिया के टैनिस प्लियर है ऐशले बाटे इन्होंने सन्यास की घोश्णा की है वेरी इंपोर्टेंट एशले बाटे बहुत ज़्याद इंपोर्टे नेक्स्ट देखेगा भारतिय गेंदबाज एश श्री शंत ने प्रथम श्रेणी क्रिकेट से सन्यास लिया है भारतिय तीज गेंदबाज है इनका नाम है एश श्री शंत इन्होंने प्रथम श्रेणी क्रिकेट से सन्यास ले लिया है नेक्स्ट प्रियंका गुटकी भारत क 23 महला ग्रैंड मास्टर बनी है याद रखेगा 23 महला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है प्रियंका गुटकी बनी है भारत की है ब्री इंपोर्टेंट नेक्स्ट है BCCI ने रुपे को Tata IPL 2022 के Official Partner के रूप में नामित किया है अब जो कोशन्स हम कवर करेंगे ये लास्ट 6 मन्त से रिलेटेड आपको मिलेंगे नेक्स्ट है दबंग दिल्ली ने पटना Pirates को हरा कर पहला P.K.L. खिताब जीदा है भारत के आर प्रग्यानंद विश्व के नंबर एक मैगनस कालसन को हराने वाले सबसे युआ खिलाडी बने है वेरी इंपोर्टेंट याद रखेगा इनका नाम हम दो से तीन बार पढ़ चुके हैं बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है नेक्स्ट है 2023 में अंतरराष्ट्री ओलंपिक समीती के सत्र की मेजवानी मुंबई करेगा कौन करेगा मुंबई करेगा 2023 में सन 2023 में अंतरराष्ट्री ओलंपिक समीती के सत्र की मेजवानी कौन करेगा मुंबई करेगा नेक्स्ट आइपियर टीम एहंदबाद का आधिकारिक नाम गुजराद टाइटन्स होगा नेक्स्ट है चल्सी ने ब्राजिल को हराकर 2021 फीफा क्लब वर्ल्ड कप जीता है नेक्स्ट पॉइंट चेन प्यूपल्स रिपबलिक ने दक्षिन कोरिया को हराकर AFC महला एशिया कप भारत 2022 का खिताब जीत लिया है नेक्स्ट है नीरत चोपड़ा वर्ल्ड ब्रेक्थ्रू अफ दे यर अवर्ड के लिए नामित हुए है नेक्स्ट नेक्स्ट न्यूजिलेंड के डेरिल मिशिल ने ICC सिप्रेट अफ दे क्रिकेट अवर्ड जीता है नेक्स्ट देखेगा चैने सुपर किंग्स भारत का पहला उनिकोर्न एंटरप्राइस बन गया है नेक्स्ट पी आर श्रीजेश ने वर्ल्ड गेम्स एथलेट आफ दे इयर पुरुषकार 2021 जीता है पी आज श्रीजेश ने जीता है हाल ही में महला होकी एशिया कप टुर्नामेंट 2022 में भारत ने चीन को हरा कर कान से पतक जीता है संजीव गोईनगा के स्वामित वाली लखनव आईपियर टीम का नाम बदल करके लखनव सूपर जॉइंट्स कर दिया गया है पाकिस्तानी कप्तान बावर आजम को 2021 के लिए ICC मैंस T20 टीम आफ दे एर का कप्तान बनाया गया है गोल कीपर सवीता पुन्या भारतिय महला होकी टीम की कप्तान बनी है नेक्स्ट है तमिलनाडू के भरत सुब्रमनियम भारत के 73 सत्रंज ग्रेंड मास्टर बने है 73 नमबर के सत्रंज ग्रेंड मास्टर कौन बने है तमिलनाडू के है भरत सुब्रमनियम नेक्स्ट लिजन्ड ली क्रिकेट LLC ने जुलन गोस्वामी को ओल वुमेन मैच आधिकारिक टीम का आमस्टर नामित किया है नेक्स्ट है हाली में पंकच आडवानी ने धुरू सीत वाला को हरा कर राष्ट्य ब्लियर्ट्स खिताब 2021 खिताब जीता है नेक्स्ट अनाहत सिह जुनियर स्क्वैस ओपन जीतने वाली पहली भारतिय महला बनी है नेक्स्ट दीखेगा एजाज पतिल एक पारी में सभी 10 विकेट लेने वाले तीसरे गेंदवाज बने है वहाँ है एजाज पतिल नेक्स्ट है 2025 में एश्यय यूवा पैरा खेलो की मेजवानी किसके द्वारा की जाएगी ताशकन उजबेकिस्तान द्वारा की जाएगी संट 2025 में एश्यय यूवा पैरा खेलो की मेजवानी नेक्स्ट है दक्षिड अफ्रिका के क्रिकेटर ABWS ने सन्यास की खोशना की है नेक्स्ट है बैडमिंटन वर्ल्ड फाउंडेशन काउंसलिंग ने भारतिय बैडमिंटन दिगज प्रकास वादुकोन को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवर्ड 2021 के लिए चुना है नेक्स्ट है हालही में मित्राब गुहा भारत के 72 ग्रैंड मास्टर 27 ग्रैंड मास्टर बने हैं नेक्स्ट है एहमदबाद और लखनव दो नई टीमें हैं जो 2022 से इंडियन परेमियर लिग का हिस्सा होगी यानि अब प्रतियोगिता में टीमों की संक्या दस हो जाएंगी जिसका उत्तर आपको comment करके बताना है question है दुबेई golden visa पाने वाले विश्व के पहले goal for कौण बने है very very important इसका उत्तर आप comment करके बताईएगा आज के वीडियो मितना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना जितने भी महतन पॉइंट्स थे हमने सारे कवर करवा दिये हैं इस करण्ट अफेर में आपको पिछले 6 मेहनों से रिलेटेट भी आपको देखने के लिए मिल गए होंगे ठीक है चले आज की वीडियो में इतना ही इसका फ्री पीडियो अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिलेगा वहां से आप इसले डाउनलोड कर सकते हैं ठैंक यू